दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज की वीडियो में। आज की वीडियो में हम बात करेंगे जो कि मैं आपको पर्यावरण अध्ययन यानी कि EVS के शॉर्ट नोट्स करवा रहा था। अगर आपने हमारी पुरानी वीडियोज देखी होंगी तो आपको पता होगा जिसमें मैंने आपकी सात क्लासें ली थी EVS शॉर्ट नोट्स की, और उसी से रिलेटेड क्वेश्चंस भी किए थे जो कि आपको हेल्प करेंगे CTET 2021 क्रैक करने में। ओके, तो उसी सीरीज को कंटिन्यू करते हुए आज हम उसके आगे वाले टॉपिक के बारे में बात करेंगे। तो आज का हमारा टॉपिक है राज्यों के भोजन, यानी अलग-अलग राज्यों में कुछ यूज में लिए जाने वाले भोजन या खाने वाले भोजन। तो पहला टॉपिक है पकाने के तरीके। क्या है पकाने के तरीके? तो पकाने के तरीके कौन कौन से होते हैं? एक तो होता है भूनकर, उबालकर, तलकर और सेंक कर। कुछ चीज़ों को हम भूनकर खाते हैं, कुछ चीज़ों को उबाल कर खाते हैं, कुछ चीज़ों को तलकर खाते हैं और कुछ चीज़ों को सेंक कर खाते हैं। वही चार तरीके हैं मेथड्स ऑफ कुकिंग। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आगे है पहला हमारा यूपी यानी उत्तर प्रदेश। तो हम लोगों ने पहले ही बात की थी, यूपी में कचनार के फूल की सब्जी खाई जाती है। कहाँ पे? यूपी में कचनार के फूल की सब्जी खाई जाती है। इसको याद रखिएगा क्योंकि ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, महाराष्ट्र में सहजन के फूल के पकौड़े बनते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, ये हैं आपके सहजन के फूल और ये कहाँ के हैं? ये हैं आपके कचनार के फूल। इनकी सब्जी बनाई जाती है और यहाँ पे महाराष्ट्र में सहजन के फूल के पकौड़े बनाए जाते हैं। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारा असम। तो असम के बारे में एक पॉइंट लिखा हुआ है, उसको पढ़ लेते हैं। लिखा हुआ है, बोरा असम में खाए जाने वाले चावल की एक किस्म है। क्या जो ये बोरा है ये असम में खाए जाने वाले चावल की एक वैरायटी है। आप लोगों को पता ही होगा कि चावल की कई सारी वैरायटी आती हैं, उसी में से बोरा भी एक वैरायटी है जो बिहू त्यौहार या बिहू फेस्टिवल पे असम में बनाई जाती है। नेक्स्ट है आपका गोवा तथा कश्मीर। गोवा तथा कश्मीर में मछली को नारियल के तेल में तथा सरसों के तेल में तला जाता है। तो यहाँ पे जो है गोवा में मछली को नारियल के तेल में तला जाता है तथा कश्मीर में मछली को सरसों के तेल में तला जाता है। तो देखते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है, मैं कश्मीर में रहती हूँ, सरसों के तेल में बनी मछली मुझे बहुत पसंद है। एक बार हम गोवा गए थे, वहाँ हमने मछली खाई पर स्वाद बहुत ही अलग था। माँ ने कहा, अरे यह तो नारियल के तेल में बनी हुई समुद्र की मछली है, स्वाद तो अलग ही होगा।
तो इसका मतलब क्या है? कश्मीर में जो है सरसों के तेल में बनी हुई मछली खाई जाती है और गोवा में नारियल के तेल में बनी हुई मछली खाई जाती हैं। आगे बढ़ते हैं। आगे हमारा गुजरात। गुजरात के बारे में कुछ मेन मेन पॉइंट हैं, उनको देख लेते हैं। गुजरात के प्रमुख खाद्य ढोकला, चटनी वाले चावल, यहाँ पे चटनी वाले चावल है, एक में ही है ये पूरा, वह मिठाई है। गुजरात के प्रमुख खाद्य कौन कौन से हैं? ढोकला, चटनी वाले चावल व मिठाई। वालसाड स्टेशन गुजरात में है। यहाँ बटाटा बड़ा पूरी साग मशहूर है। यहाँ का बटाटा बड़ा और पूरी साग मशहूर है। यानी गुजरात में अगर पूछा जाए कि आप गुजरात का जो स्टेशन है वालसाड, यहाँ पे क्या मशहूर है? बटाटा बड़ा और पूरी साग मशहूर है वहाँ का। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है आपका केरल। तो केरल के बारे में आप लोगों ने कई बार अब तक पढ़ लिया होगा अगर आप CTET की तैयारी कर रहे हैं अच्छे तरीके से। तो देखते हैं, लिखा हुआ है केरल में नारियल के पेड़ होते हैं व चावल की खेती होती है। नारियल के पेड़ कहाँ होते हैं? केरल में होते हैं और चावल की खेती भी केरल में होती है। नेक्स्ट पॉइंट है, केले के फूल की सब्जी केरल में खाई जाती है। चीज़ की सब्जी खाई जाती है? केले के फूल की सब्जी केरल में खाई जाती है। आगे NCERT की इमेज लगी हुई, इसके बारे में हम लोग पढ़ लेते हैं। लिखा हुआ है, मैं केरल में रहता हूँ, मुझे सबसे अच्छी दो चीज़ें लगती हैं। क्या क्या है वो चीज़ें? वो चीज़ें मेरे घर के आंगन में ही उगती हैं, एक ऊपर पेड़ पर और दूसरी ज़मीन के नीचे। एक तो पेड़ पर लगती है और दूसरी ज़मीन के नीचे लगती है। बस नारियल डली हुई किसी भी करी के साथ उबला हुआ टेपियोका मिल जाए तो मज़ा आ जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला है हांगकांग। अब हम पढ़ेंगे हांगकांग के बारे में। लिखा हुआ है, हांगकांग में सांप का व्यंजन खाया जाता है जिसे लिंग हुफेन कहते हैं। क्या कहते हैं? लिंग हुफेन कहते हैं। अब ये लीचेन है, ये हांगकांग के ही, ये बता रहे हैं अपने बारे में। उन्होंने लिखा है, मैं हांगकांग में रहती हूँ, मुझे और मेरी माँ को सांप खाना बहुत पसंद है। जब भी हमारी सांप खाने की इच्छा होती है तब हम पास के एक होटल जाकर लिंग हुफेन खाते हैं। यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया है, इम्पोर्टेंट है, लिख लीजिएगा। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, पौधों को खाया जाने वाला भाग, यानी पौधों का खाया जाने वाला भाग। पत्तियां हम लोग किस चीज़ की चीज़ की खाते हैं वो देखते हैं। पहला तो है तो अरबी, धनिया, पत्ता गोभी, पालक, कड़ी पत्ता, ये सब क्या चीज़ें हैं? ये सब पत्ती हैं, ये बनाई जाती हैं, इनको हम लोग खाते भी हैं। नेक्स्ट है हमारा फूल। अब किस किस चीज़ का हम लोग फूल खाते हैं वो देख लेते हैं। पहला तो आपका है सहजन, केला, कचनार। सहजन का फूल खाया जाता है, केले का फूल खाया जाता है और कचनार का फूल खाया जाता है। अगला है कली। कली किस चीज़ की खाई जाती है?
तो कली में पहला है आपका लौंग, केवल लौंग ही है आपका कली में, लौंग जो है कली होती है उसको खाई जाती है। नेक्स्ट है आपका जड़, मूली, गाजर व चुकंदर हम लोग जड़ होती है इसे हम लोग खाते हैं, रूट होती है ना, रेडिश, कैरेट और टर्निप। आगे बढ़ते हैं। आगे है तना, हम लोग कौन किन किसी चीज़ का खाते हैं? तना, तने के बारे में देख लेते हैं। अदरक क्या होता है? तना होता है। आलू, प्याज और कलम, ककड़ी, ये सब तने होते हैं, ये सब तने के प्रकार हैं, ठीक है। बीज किस किस चीज़ का हम लोग खाते हैं? सरसों, गेहूं, धान, बाजरा, चना। छाल किस चीज़ की खाते हैं? दालचीनी की छाल खाते हैं। फली किस चीज़ की खाते हैं? मटर, सहजन की फली खाते हैं। आगे बढ़ते हैं। आगे मधुमक्खी पालन के बारे में हम लोग कुछ पॉइंट बात करेंगे, कुछ थोड़ा से पॉइंट हैं, जल्दी जल्दी देख लेते हैं इनको। लिखा हुआ है, मधुमक्खी एक सामाजिक कीट है, इनमें एक रानी मक्खी होती है। मधुमक्खी एक सामाजिक कीट है, इसमें एक रानी मक्खी भी होती है। छत में कुछ नर ड्रोन होते हैं। छत पर जिनकी जो ये ऊपर बना होता है, इस पर कुछ नर ड्रोन ऊपर होते हैं जो हमेशा उड़ा करते हैं, जो इसकी सेफ्टी करते हैं। कुछ मधुमक्खी काम करने वाली होती हैं, कुछ मधुमक्खी जो होती हैं वो वर्कर होती हैं, वो काम करती हैं। आगे बढ़ते हैं। मधुमक्खी ज़्यादातर लीची के फूल पर मंडराती रहती हैं। जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, ये लीची का फूल है, ये लोग लीची के फूल पर ज़्यादातर मंडराती रहती हैं। अभी मधुमक्खी जब होती हैं अंडे कब देती हैं? ये अक्टूबर से दिसंबर के बीच अंडे यानी एग देती हैं। आगे बढ़ते हैं। कौन सी? छत्ते में रानी मधुमक्खी, कुछ नर मधुमक्खी तथा बहुत सारी काम करने वाली मधुमक्खियाँ पाई जाती हैं। यानी कुछ वर्कर होती हैं, कुछ ड्रोन होती हैं जो सेफ्टी करती हैं, कुछ वर्कर होती हैं जिसमें आपके फीमेल और मेल दोनों होती हैं। और ये आपकी क्वीन है या रानी मक्खी है, जिसका आकार थोड़ा देखने में बड़ा होता है और उनकी इनका तीनों का आकार आप देख सकते हैं। ये आपकी वर्कर हो गई, ये ड्रोन हो गई और ये रानी मक्खी हो गई। इनमें तीनों में आप आसानी से अंतर कर सकते हैं। ओके, ये देख लीजिए आपका ये रानी मक्खी है, ये एगलेज कर रही है। आगे बढ़ते हैं और ये वर्कर मक्खी है जो सेफ्टी कर रही है, ठीक है। और ये बच्चा यहाँ पे निकल के बाहर आ गया है। आगे बढ़ते हैं। लिखा हुआ है, जब एक मधुमक्खी को रस का पता चलता है तो वह एक तरह का नृत्य करती है, जिससे दूसरी मक्खी को पता चल जाता है कि उसको रस का पता चल गया है। नेक्स्ट पॉइंट है, जो आप, आप लोगों ने अगर गांव में देखा होगा या फिर कहीं पे देखा होगा तो ये जो बक्से होते हैं इनकी कीमत लगभग दो हज़ार रुपये होती है। पढ़ेंगे, लिखा हुआ है, मधुमक्खी के डंक में फॉर्मिक अम्ल होता है, यानी जो मधुमक्खी होती है उसके डंक में फॉर्मिक एसिड होती है, जिससे वो जब वो हम लोगों को डस लेती है या काट लेती है तो हम लोगों को वहाँ पे दर्द या जलन होने लगती है। लिखा हुआ है, इसके डंक के असर को कम करने हेतु चूना, साबुन, लोहा लगाते हैं।
आगे बढ़ते हैं। अब हम कुछ सामाजिक कीट मतलब के बारे में बात करेंगे। पहला वाला जो हमारा था मधुमक्खी, वो भी एक सामाजिक कीट थी। अब क्या है? चींटी, दीमक तथा यह भी समूह में रहते हैं, ये भी सामाजिक कीट हैं। इनके डंक भी, इनके डंक में भी फॉर्मिक अम्ल होता है। चींटी भी एक कीट है। चींटी सिपाही बिल का ध्यान रखते हैं। चींटी, चींटियों के तीन जोड़ी टांग होती हैं। आगे हम बात करेंगे झूम खेती के बारे में। तो झूम खेती करने का एक तरीका है जो पहाड़ों पर मिजोरम में होता है। यानी झूम खेती कहाँ की जाती है? मिजोरम में की जाती है। फिर लिखा हुआ है लॉटरी द्वारा खेती की ज़मीन देने की प्रथा मिजोरम में है। कहाँ पे है? लॉटरी द्वारा ज़मीन देने की प्रथा मिजोरम में है। यहाँ पे लॉटरी खोली जाती है कि किसको कितनी ज़मीन मिलेगी और किसको ज़मीन मिलेगी, किसको ज़मीन नहीं भी मिलेगी। आगे बढ़ते हैं। लिखा हुआ है झूम खेती में एक फसल कटने के बाद ज़मीन को कुछ साल तक आराम करने हेतु छोड़ दिया जाता है ताकि ज़मीन की उर्वरक शक्ति बढ़ सके। इस जगह को बांस या जंगल उग जाते हैं। जब वो छोड़ दिया जाता है ज़मीन को तो वहाँ पे बांस या जंगल उगाते हैं। उन्हें उखाड़ते या काटते नहीं हैं, बस गिराकर जला देते हैं। यहाँ पे जैसे आप देख सकते हैं इमेज में, जो यहाँ पे जंगल उगता उगाता है उसको काटते या जला काटते नहीं हैं, उसको जला देते हैं वहीं पे। आगे हमारा, फिर जब इस ज़मीन में खेती की बारी आती है तो ज़मीन को जोता नहीं जाता है। जैसे यहाँ पे देख रहे हैं ज़मीन को जोत नहीं रहे हैं, बस हल्का सा हिला रहे हैं, जोता नहीं जाता है। मिट्टी को हल्क हल्के से हिलाकर बीज छिड़क देते हैं। एक ही खेती में अलग-अलग तरह के बीज जैसे मकई, सब्जी, मिर्च और चावल बोए जाते हैं। जैसे यहाँ पे मकई, अब जैसे यहाँ पे अब ज़मीन को हिला दिया, अब ये जो इन बनी हुई लकीरें, इनमें क्या क्या बो देते हैं? इसमें मिर्च, चावल और सब्जियाँ इनमें बो देते हैं। बात करेंगे आज के टॉपिक से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस के बारे में। तो पहला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से उस समूह को चुनिए जिसमें खाना पकाने के तरीके या ढंग दिए गए हैं। तो इसको चूज कीजिए आप लोग। पहला ऑप्शन है तलकर, भिगोकर, भुनकर। दूसरा ऑप्शन है सेंक कर, तलकर, भुनकर। तीसरा ऑप्शन है उबाल कर, गूंथ कर, भुनकर। चौथा ऑप्शन है सेंक कर, उबाल कर और बेल कर। इसमें से कौन सा ऑप्शन सही रहेगा? फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, कौन सा ऑप्शन सही रहेगा? फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ। तो इसका आंसर नंबर हो जाएगा सही टू। कौन सा? सेंक कर, तलकर और भुनकर। अभी हम लोगों ने इसके बारे में पढ़ा है। नंबर टू, पसंद नापसंद के बारे में चर्चा करते समय किसी छात्र ने कहा, मुझे और मेरी माँ दोनों को सांप खाना बहुत पसंद है। जब भी हमारी सांप खाने की इच्छा होती है, हम पास के होटल में जाकर लिंग हुफेन खाते हैं। यह छात्र कहाँ के हो सकता है? यह छात्र कहाँ का हो सकता है? उड़ीसा का हो सकता है, अरुणाचल प्रदेश का हो सकता है, असम का हो सकता है या हांगकांग का हो सकता है? चलिए बताइए। पसंद नापसंद के बारे में चर्चा करते हुए किसी छात्र ने कहा, मुझे और मेरी माँ को सांप खाना बहुत पसंद है। जब भी हमारी सांप खाने की इच्छा होती है, हम पास के होटल में जाकर लिंग हुफेन खाते हैं। वह छात्र कहाँ से, कहाँ का हो सकता है बताइए। तो इसका आंसर नंबर क्या सही हो जाएगा? Option number four is the right answer. Next question है हमारा, यदि आप रेलगाड़ी द्वारा अहमदाबाद गुजरात जाएं तो आपको रेलवे स्टेशन पर अधिकतर बेचने वाले खाने की कौन सी चीज़ें बेचते मिलेंगे? बताइए। छोले भटूरे तथा लस्सी, इडली चटनी तथा वड़ा चटनी, पूरी साग तथा ठंडा दूध, ढोकला चटनी, नींबू वाले चावल। बताइए। तो इसका आंसर नंबर सही हो जाएगा फोर, ढोकला चटनी व नींबू वाले चावल। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, निम्नलिखित में से हमारे देश में निम्नलिखित में से हमारे देश के किस राज्य के अधिकतर लोग नारियल के तेल में पकी हुई समुद्री मछली खाना पसंद करते हैं? चलिए आंसर दीजिए इसका। Option A Goa, option B Bihar, option C Jammu Kashmir, option D Mizoram. बताइए इसका आंसर क्या सही होगा, जल्दी जल्दी बताइए। तो इसका आंसर सही हो जाएगा आपका गोवा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, नारियल डली हुई किसी भी करी के साथ उबला हुआ टेपियोका निम्नलिखित में से किस क्षेत्र का प्रिय भोजन है? केरल, पश्चिम बंगाल, बिहार, तमिलनाडु। जल्दी से आंसर दीजिए। तो इसका आंसर नंबर वन बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, बोरा असम में खाया जाने वाला एक क्या है? बोरा क्या है? असम में खाया जाने वाला एक आलू की किस्म है, गेहूं की किस्म है, मक्के की किस्म है या फिर चावल की किस्म है? आंसर दीजिए जल्दी से। बोरा असम में खाया जाने वाला एक क्या है? अभी हम लोगों ने इसके बारे में बात की पीछे। तो इसका आंसर क्या जाएगा? आंसर नंबर डी, एक चावल की प्रकार है जो असम में खाया जाता है। कब खाया जाता है बताइए?
बिहू त्यौहार में खाया जाता है। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्न में से किस प्रदेश में कचनार के फूल की सब्जी खाई जाती है? निम्न में से किस प्रदेश में कचनार के फूल की सब्जी खाई जाती है? Option A Madhya Pradesh, option B Himachal Pradesh, option C Uttar Pradesh, option D Punjab. बताइए इसका आंसर क्या सही हो जाएगा। ए बी सी डी में से आंसर दीजिए। ए बी सी डी में से आंसर दीजिए। कचनार के फूल की सब्जी कहाँ खाई जाती है? अभी हम लोगों ने पढ़ा था यूपी में खाई जाती है, यानी उत्तर प्रदेश में खाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर एट, महाराष्ट्र में डैश के फूल के पकौड़े बनते हैं। महाराष्ट्र में किसके फूल के पकौड़े बनते हैं? आंसर दीजिए। ऑप्शन है कद्दू के फूल के पकौड़े बनते हैं, ऑप्शन बी है कचनार के फूल के पकौड़े बनते हैं, ऑप्शन सी है सेम के फूल के पकौड़े बनते हैं, ऑप्शन डी है सहजन के फूल के पकौड़े बनते हैं। चलिए आंसर दीजिए। ए बी सी डी में से कौन सा सही रहेगा? तो इसका आंसर सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सहजन के फूल के पकौड़े महाराष्ट्र में खाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन, गोवा में मछली को के तेल में तला जाता है। किसके तेल में तला जाता है? रिफाइंड के तेल में तला जाता है, नारियल के तेल में तला जाता है, सूरजमुखी के तेल में तला जाता है, या फिर सोया के तेल में तला जाता है? बताइए। गोवा में गोवा में मछली को के तेल में तला जाता है, किसके तेल में तला जाता है बताइए। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, नारियल के तेल में तला जाता है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर दस है, गुजरात के प्रमुख खाद्य हैं। ऑप्शन है ढोकला चटनी वाले चावल, ये एक में ही है, ढोकला चटनी वाले चावल एक में ही पूरा है। उसके आगे ढोकला चटनी वाले चावल मिठाई, या ऑप्शन नंबर बी नारियल के तेल में तली हुई मछली, या ऑप्शन नंबर सी सांप का व्यंजन, या ऑप्शन नंबर डी इडली डोसा और टेपियोका। गुजरात के प्रमुख खाद्य क्या हैं? ढोकला चटनी वाले चावल व मिठाई। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को Subscribe कर दीजिए। तो अगर आप लोगों को इसकी क्लास की पीडीएफ चाहिए ना, तो आप लोग हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। Telegram चैनल पे आप सिंपली सर्च कर सकते हैं CDP QUEEN HIMANSHI MAM, या फिर नीचे दिए गए लिंक पे क्लिक करके आप टेली Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। अब हम आपसे लेते हैं विदा। जय हिंद, जय भारत।